एलो कीजिये एं वेल्कम प्रेक टू बएक चैनल हैं गाईस आज मैं अपके लेकर आगए हूं एक श्की बॉर्ब्लमस होती और जिसे डाग 스र्फिट्पोस हो जाते हैं डाग सरकल्स हो जाती स्किन पर दाने भी रिमूब करेंगा और आपकी स्किन को बनाएगा आपकी स्किन को बनाने के लिए जो इंग्रेडियंस यूज़ किये हैं वह बिल्कुली नैच्रूली है यह आपको घर पर इसली अवैलेबल हो जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करतें से बनाना तो सब सब पहले मैं ले रही हूँ वन टीस्पून ग्राम फ्लोर यानि बेसन बेसन जो होता है वो हमारी स्किन के टेक्च्चर को स्मूदर बनाता है यह हमारी स्किन की जो डाक स्किन होती है उन्हें रिमूव करता है हमारी स्किन पर जूरिया हो जाती है उन्हें भी होते हैं वह auditoryths कि निकाल में बहुत हैं यह हमारी स्कuse के q इसे जादा लिक्विड या नहीं बनाना है हमें face take के इसाब से इसे थोड़ा थोड़ा सा इसकी जो consistency है उसे थोड़ी गाड़ी ही रखनी है एन हमारे face पे अच्छे तरीके से लग जाए यह रनी नहों उस type से हमें इसकी consistency रखनी है तो हमें धीरे धीरे करके इसमें पानी add करते जाना है और इसे mix करना है हमें पानी को एक साथ नहीं डालना है नहीं तो यह कुछ जादा ही liquid हो जाएगा तो मैं इस तरीके से इसे अच्छी तरीके से mix कर लूँगी जब तक यह mix नहीं होता है इसे मैं mix करूँगी अब मैं जो है ले रही हूँ 1 teaspoon aloe vera gel aloe vera gel आप अपने सबसे जो भी आपका फेवरेट हो वो आप यूज़ कर सकते हो मैं यूज़ कर रही हूँ पतंजली का aloe vera gel और मैं इसे spoon की आज़ पर mix कर लूँगी जो भी अपनी skin पे dark sports हो जाते हैं और dark circles हो जाते हैं जिसकी वज़ा से जो dark धपे रहे जाते हैं हमारी skin पे यह उसे remove करने में बहुत ही helpful होता है यह हमारी skin के texture को बिल्कुली smoothly बना देता है और हमारी skin को naturally go देता है सो मैं इसे add करूँगी और इसे अच्छी तरीके से mix करूँगी जब तक यह mix नहीं होता मैं इसे spoon की health से इसी तरीके से इसे दीरे-दीरे circular motion में mix करूँगी सो आपको क्या करना है सबसे पहले अपने face को wash कर लेना और देन आपको इस face पे अपने face पे apply करना है आपको इसे circular motion में apply करना है जिससे कि आपकी dead skin cells है वो remove हो जाएगी और यह जो आपकी acne and prone skin होती है उससे भी remove करने में help करेगा आपकी dark circles, dark sports हो जाते हैं उनसे भी आपको रहत दिलाएगा इस तरीके से apply कीजिए आप 15-20 minutes इसे dry होने दे और आप इसे normal water से wash कर ले सो आज की मेरी यह थी remedy कैसी लगी like and comment करके जरूर बताईएगा और फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए bye and take care